नमस्कार विद्यार्थीगण, आज हम वर्ण के बारे में पढ़ेंगे, वर्ण विचार। सबसे पहले हम इसे उदाहरण के माध्यम से देखते हैं। जैसे यहाँ पर एक शब्द दिया हुआ है अमन। अमन शब्द है, ये किन वर्णों के योग से मिलकर बना है? तो इसके अंतर्गत अवर्ण, मवर्ण, अवर्ण, नवर्ण और अवर्ण, ये जो पांच वर्ण मिलकर बने हैं तो इससे एक शब्द बना है अमन। दूसरे में देखो नल शब्द है, ये कितने वर्णों के योग से मिलकर बना है और कौन-कौन से वर्णों का इसमें प्रयोग किया गया है? तो इसमें न वर्ण, अवर्ण, ल वर्ण और अवर्ण, यानी इसमें चार वर्णों का प्रयोग किया गया है। सेब शब्द है, इसमें कितने वर्णों को प्रयोग में लिया गया है और वो कौन-कौन से वर्ण हैं? तो सेब में सवर्ण, ए वर्ण, व वर्ण और अवर्ण, इसके अंतर्गत चार वर्णों को काम में लिया गया है। तो आप समझ गए होंगे कि जब दो या दो से अधिक वर्ण मिलते हैं तब एक शब्द बनता है। और ये वर्ण क्या होते हैं हम इसी के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो इसमें देखा गया है कि ऊपर दिए गए शब्द विभिन्न ध्वनियों से मिलकर बने हैं। जैसे अमन शब्द है, अमन जो शब्द था उसमें ये देखो पांच वर्णों का इनमें प्रयोग किया गया है, तो इनमें सारी ध्वनियाँ अलग-अलग तरीके से निकाली गई हैं, तो इसमें पांच ध्वनियों का प्रयोग किया गया है। नल शब्द है, इसमें चार ध्वनियों का प्रयोग किया गया है और सेब शब्द में भी चार ध्वनियों का प्रयोग किया गया है। यानी वर्ण होते हैं उसमें ध्वनि होती है और ध्वनि के आधार पर उसका प्रयोग किया जाता है, और उसी दो या दो से अधिक जब वर्ण मिल जाते हैं तो वो क्या बनाते हैं, एक शब्द बना देते हैं। तो ये ध्वनियाँ इतनी छोटी हैं कि इनके और अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते। जैसे अ है, अ वर्ण है, इसके और टुकड़े क्या करोगे? मैं, मैं के नीचे हलंत लगा रखा है, हलंत लगाने का तात्पर्य क्या हो गया कि ये मैं है, ये आधा है। ऐसे ही न है, न के नीचे भी हलंत लगा रखा है, तो इस हलंत का क्या अर्थ हुआ कि न आधा है। तो ये तो आधे तो पहले से ही हैं, तो इनके टुकड़े तो पहले से हो, हो गए हैं, तो इनके हम और टुकड़े क्या करेंगे? तो इनके और अधिक टुकड़े नहीं किए जा सकते। इन ध्वनियों लिखित रूप को वर्ण कहते हैं, वर्ण को अक्षर भी कहते हैं। यानी अक्षर अलग नहीं होते, चाहे इनको आप वर्ण कह सकते हो, चाहे इनको आप अक्षर भी कह सकते हो, दोनों एक ही हैं।
ठीक, तो हम वर्ण की परिभाषा जानते हैं कि वर्ण किसे कहते हैं। तो भाषा की वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते वर्ण कहलाती है। फिर से ध्यान से देख लो आप, भाषा की वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते वर्ण कहलाती हैं। यानी ये भाषा की सबसे छोटी ध्वनि होती है जिसके और टुकड़े हमें कर ही नहीं सकते। ए के और टुकड़े क्या करोगे आप? नहीं हो सकता है के टुकड़े। मैं मैं के टुकड़े हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते। तो ये तो वो छोटी छोटी ध्वनि हो गई जिसके हमें और टुकड़े नहीं कर सकते, उसे हम क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। आगे आता वर्णमाला। वर्णमाला किसे कहते हैं? तो वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। अब आप पूछोगे कि ये व्यवस्थित समूह है क्या होता है? वर्णों के वर्णमाला तो समझ में आ गई कि वर्णों के व्यवस्थित समूह को तो वर्णमाला कहते हैं, लेकिन व्यवस्थित समूह क्या होता है? तो इसमें देखो, स्वर की बात करती है यहाँ पर सबसे पहले, तो ए के बाद में क्या आता है? आ आता है। आ के बाद में ई और ई के बाद में ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ। इस प्रकार से इनका व्यवस्थित समूह है। ऐसा तो नहीं है ना कि ए के बाद में ई लिख दिया, ई के बाद में ओ, ओ लिख रहे हैं, ऐसा नहीं है। इनको क्या किया हमने? व्यवस्थित समूह है, यानी क्रमबद्धता के साथ लिखा है। व्यवस्थित समूह का अर्थ हो गया क्रमबद्धता, कि क्रम के अनुसार लिखना। ठीक है, तो स्वर हैं ये सारे, ए, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। तो ये सारे स्वर हैं और इन स्वरों की संख्या कितनी है? ये जो स्वर लिखे गए हैं इनकी संख्या है ग्यारह, यानी स्वर की संख्या कितनी होती है? ग्यारह होती है। अनुस्वार और विसर्ग यानी अंग और अ है को क्या कहा जाता है? अयोगवाह कहा जाता है। ये ऊपर जो ए के ऊपर बिंदी लगी हुई है इसको कहा जाता है अनुस्वार, और ए के आगे दो बिंदी ये लगी हुई है इसको कहा जाता है विसर्ग। और इन दोनों को ही अंग और अह को नाम दे दिया क्या? अयोगवाह है। कि ये अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, इनको तो नाम दे दिया क्या? स्वर नाम दे दिया। और इन स्वर की संख्या कितनी हो गई? ग्यारह हो गई। और अनुस्वार में अंग और अ है, है इनको नाम दे दिया अयोगवाह है। और अयोगवाह की संख्या कितनी हो गई? दो हो गई। आ गया समझ में? फिर आता है व्यंजन। व्यंजन कौन से होते हैं? तो ये क, ख, ग, घ, ड़ यानी क, ये सारे ही व्यंजन होते हैं, है ना। च, छ, ज, झ, ण ये भी व्यंजन है। ट, ठ, ड, ढ, ण ये भी व्यंजन है। त, थ, द, ध, न ये भी व्यंजन है। प, फ, ब, भ, म ये भी क्या है? व्यंजन। अब यहाँ पर संख्या बता रखी है पच्चीस, तो यहाँ पर पच्चीस संख्या कहाँ से कहाँ तक की हो गई? क से लेकर के मैं तक की संख्या हो गई कितनी? पच्चीस। और इन पच्चीस को कौन सा नाम दे दिया गया? स्पर्श व्यंजन। और स्पर्श व्यंजन इनको नाम क्यों दिया गया है? क्योंकि हम जब इन वर्णों को बोलते हैं, कौन से वर्णों को? क से लेकर के मैं तक के वर्णों को बोलते हैं, तो जीभ है मुख के विभिन्न भागों को छूती है। जीभ मुख के विभिन्न भागों को छूने के कारण ही इनको नाम दे दिया स्पर्श व्यंजन। तो पूछा जाए स्पर्श व्यंजन किसे कहते हैं? तो जिन वर्णों का उच्चारण करते समय जीभ मुख के विभिन्न भागों को छूती है उसे कहते हैं स्पर्श व्यंजन। और स्पर्श व्यंजन कौन से होते हैं? तो स्पर्श व्यंजन कैसे लेकर के मैं तक के जो वर्ण होते हैं वो व्यंजन स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी होती है? स्पर्श व्यंजन की संख्या पच्चीस होती है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखेंगे। अब यहाँ पर इसमें भी देखो व्यंजन के अंतर्गत व्यवस्थित समूह देखो कि क के बाद में कौन सी लाइन आ रही है? च वाली आती है, च ही लिख रखी है। च के बाद में कौन सी लाइन आती है? ट वाली आती है। और ट के बाद में त वाली और त के बाद में प वाली लाइन आती है। तो ये हो गया इनका व्यवस्थित समूह हो गया। और वर्णों के इसी व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कह, कहते हैं। तो ये क्या कहलाई? अपनी वर्णमाला कहलाई। तो वर्णों का जो व्यवस्थित समूह होता है उसको ही वर्णमाला कहते हैं। और इसी वर्णमाला के अंतर्गत यहाँ पर दो अलग अलग भागों में बताया, यानी वर्णों के दो भेद बता दिए गए हैं, एक तो स्वर और दूसरा व्यंजन। और स्वर के अंतर्गत भी बता दिया गया है कि स्वर कौन कौन से होते हैं और इनकी संख्या मैंने आपको बता दी कितनी होती है, ग्यारह होती हैं। व्यंजन है तो व्यंजन की संख्या तैंतीस होती है, लेकिन यहाँ पर स्पर्श व्यंजन को मिलाकर इनकी संख्या कितनी हो गई, पच्चीस हो गई। बाकी आगे दे रखी है वो पढ़ते हैं। यह देखो आगे पच्चीस तो वो हो गए। अब इनकी अंतस्थ व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन कौन से होते हैं? य र ल व को अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। इनकी संख्या कितनी हो गई? चार हो गई। पीछे जो स्पर्श व्यंजन की संख्या पड़ी थी वो कितनी थी? पच्चीस थी। और अंतस्थ व्यंजन की संख्या कितनी है? चार है। य र ल व को अंतस्थ व्यंजन क्यों कहते हैं?
क्योंकि जिन वर्णों को उच्चारण करते समय जीभ मुख के विभिन्न भागों को पूर्णतया नहीं छूती, उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। अब आप इसको देख सकते हो बोल करके कि जब आप यह ल का उच्चारण करते हो तो जीभ है वो मुख के विभिन्न भागों को पूर्णतया नहीं छू रही, इसी कारण इनको नाम दे दिया अंतस्थ व्यंजन। अब आता उष्म व्यंजन। उष्म व्यंजन की संख्या कितनी है? चार होती है। उस व्यंजन कौन से होते हैं? श, श, स, है। इसको बोलेंगे श, इसको बोलेंगे श, इसको बोलेंगे स और इसको बोलेंगे है। अब कई बच्चे हैं ना, इन तीनों को स बोलते हैं। स तो कौन सा इसमें? ये वाला स है, बाकी ये वाला तो श और ये वाला श है ना। और उस व्यंजन की संख्या कितनी होती है? चार होती है। श, श, स, है, ये चार ही तो हैं। उस व्यंजन की संख्या कितनी होती है? चार होती है। उस व्यंजन किसे कहते हैं? जब हम वर्ण बोलते हैं तो जीभ की रगड़ के कारण उष्मा पैदा होती है या मुख से गर्म वायु निकलती है, तो उन वर्णों कहेंगे उस व्यंजन। और जब ये जो चार वर्ण दे रखे हैं, जब इन आप चार वर्णों को बोलोगे तो जीभ के रगड़े के कारण या उष्मा पैदा होगी और मुख से गर्म वायु निकलेगी, इस कारण इनको नाम दे दिया उष्म व्यंजन का। आगे आता है संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन की संख्या कितनी है? चार है। कौन से हैं संयुक्त व्यंजन है? अक्षय, त्रय, ज्ञ और श्रेय, ये चार व्यंजन हो गए। और इन चार व्यंजन को नाम दे दिया संयुक्त व्यंजन। अब क्यों दे दिया मैं आपको बता देता हूँ। ये दो व्यंजन के योग से मिलकर बने हैं। जैसे अब हम अक्षय की बात कर लेते हैं। सबसे पहले अक्षय ये कौन से व्यंजन से मिलकर बना है? तो ये क और श व्यंजन से मिलकर बना है अक्षय। तरह है, ये तरह कौन से व्यंजन से मिलकर बना है? त और र, इन दो व्यंजन के योग से मिलकर बना है त्रय। अक्षय है क और श से और त्रय त और र से। अब ये दोनों ही तो वर्ण है, है ना। क और श भी वर्ण है, त और र भी वर्ण है, लेकिन क और श जो वर्ण मिल गए तो उससे बन गया अक्षय। त और र वर्ण मिल गए तो उससे मिलकर हो गया त्रय। ऐसे ही इसमें देखो ज्ञ, ज्ञ की बात करते हैं। ज्ञ है ये जय और न्याय से मिलकर बना है। ये व्यंजन है, ये आधे होते हैं। पूरे कब होते हैं? जब इनमें स्वर मिल जाता है <clears throat> तब ये पूरे होते हैं।
है ना। ये नीचे हलंत इसीलिए लगाया गया है कि ये आधे होते हैं व्यंजन, और पूरे किसके योग से होते हैं? स्वर के योग से होते हैं। ज्ञ और ज्ञ बनता है जय और न से, और आगे आता है श्रेय। श्रेय किससे मिलकर बनता है? स और र के योग से मिलकर श्रेय बनता है। स और र के योग से श्रेय मिलकर बनता है। तो इस प्रकार से संयुक्त व्यंजन है वो दो वर्णों के योग से मिलकर बनते हैं। ये दो व्यंजन हैं, इनके योग से मिलकर बना है ज्ञ, और श और र ये दो वर्णों के योग से मिलकर बना है श्रय। इसके अलावा अतिरिक्त व्यंजन की बात करते हैं तो अतिरिक्त व्यंजन की संख्या होती है दो। या आप इसको देख रहे हो, अड़ा लिखते हैं। अड़ा तो इस प्रकार से लिखा जाता है, अड़ा में बिंदी यहाँ पर आती है, लेकिन ये अतिरिक्त हो गए, इसको नीचे लिखा गया है। दूसरा व्यंजन आप देख रहे हो, ये वाला लिखा हुआ है, है ना। जबकि ये किसमें काम में आता है? पढ़ना शब्द जो लिखते हैं ना, उसमें काम में आता है। और ये ओ जय और फ, ये कौन सी ध्वनि हो गई? ओ जय फ, ये आगत ध्वनि हो गई। कौन सी ध्वनि हो गई? ये आगत ध्वनि। इस प्रकार आगत ध्वनियों के अतिरिक्त हिंदी वर्णमाला में बावन वर्ण है। यानी कहने का मतलब है हिंदी के अंतर्गत हम बोलने और लिखने में कितने वर्णों को काम में लेते हैं? बावन वर्णों को काम में लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, जब हम इन्हीं वर्णों को स्वर और व्यंजन के आधार पर दो भेद कर देते हैं तो इस प्रकार से इनकी संख्या चौवालीस होती है। क्योंकि जो स्वर होते हैं ना, स्वर, स्वर की संख्या तो होती है कितनी? ग्यारह होती है। और जो व्यंजन होते हैं ना, व्यंजन, व्यंजन की संख्या कितनी होती है? तैंतीस होती है। लेकिन तो इस प्रकार से इनकी कुल संख्या कितनी हो गई? चौवालीस हो गई। लेकिन इस चौवालीस के अंतर्गत तो लेकिन जो आप हम बोलने और लिखने में जितने वर्णों काम में लेते हैं वो बावन वर्ण काम में लेते हैं, जिसके अंतर्गत स्वर और व्यंजन के अंतर्गत ये संयुक्त व्यंजन नहीं काम में लिए जाते, अतिरिक्त व्यंजन उसमें नहीं जोड़े जाते, आगत ध्वनियाँ उसमें नहीं जोड़ी जाती। स्वर और व्यंजन के अंतर्गत आगे देखते हैं, देखो इसमें बताया गया है वर्णों के भेद। वर्णों के भेद के माध्यम से हम जानेंगे स्वर और व्यंजन की संख्या कितनी है, है ना। आपको अभी तक तो इतना ही ध्यान में रखना है कि यहाँ पर हिंदी वर्णमाला में कितने वर्णों को काम में लिया जाता है? बावन वर्णों को काम में लिया जाता है। अब वर्णों के भेद, स्वर और व्यंजन। स्वर, स्वर किसे कहते हैं?
स्वर किसे कहते हैं? जिन वर्णों का उच्चारण करते समय वायु बिना किसी रुकावट के मुख से बाहर निकलती उन्हें स्वर कहते हैं। यानी हम वर्णों का उच्चारण करते हैं, वर्णों का उच्चारण करते हैं तो वायु बिना किसी रुकावट के मुख से बाहर निकलती है, उन्हें स्वर कहते हैं। यानी कि स्वर है वो स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं, स्वर को बोलने में किसी की सहायता नहीं लेनी पड़ती। और स्वर की संख्या कितनी होती है? ग्यारह होती है। हिंदी में स्वर की संख्या कितनी होती है? ग्यारह होती है। और स्वर किसे कहते हैं? जिन वर्णों का उच्चारण करते समय वायु बिना किसी रुकावट के मुख से बाहर निकलती है, अर्थात स्वर को बोलने में किसी की सहायता नहीं लेनी पड़ती। यहाँ इस बात पर ध्यान देना आवश्यक है कि हिंदी में रे शुद्ध स्वर नहीं रह गया। क्यों नहीं रह गया? क्योंकि इसका उच्चारण लगभग रे के समान होता है। इसका प्रयोग केवल संस्कृत के तत्सम शब्दों में होता है। यानी तत्सम शब्द कौन से हो गए? जो संस्कृत भाषा के शब्द हिंदी भाषा में बिना किसी परिवर्तन के आ गए, वो तत्सम शब्द होते हैं। ये हम शब्द पढ़ेंगे ना, उस समय बताऊंगा आपको कि तत्सम शब्द कौन से होते हैं, ठीक है ना। अब आता स्वर के भेद, कि स्वर के भेद तो उच्चारण में लगने वाले समय के आधार पर स्वर के तीन भेद होते हैं। कितने? तीन भेद। तीन भेद कौन से हो गए? ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। स्वर के कितने भेद होते हैं? स्वर के तीन भेद होते हैं। स्वर के तीन भेद कौन से होते हैं? ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुत स्वर। अब सबसे पहले हम ह्रस्व स्वर के बारे में जानते हैं कि ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं। ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं? तो जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं। यानी जो वर्ण हम बोलते हैं उसमें बोलने में समय कम लगता है। समय कम कौन से में लगता है? ए, ई, उ, री, ये चार स्वर ऐसे हैं जिनका हम उच्चारण करते हैं तो समय क्या लगता है? कम लगता है। तो जिन स्वरों का उच्चारण करने में कम समय लगता है उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं। दूसरा होता है दीर्घ स्वर। दीर्घ का अर्थ क्या होता है? बड़ा होता है। तो जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व के उच्चारण में लगने वाले समय से दुगुना समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। यानी ह्रस्व स्वर से कितना समय लगेगा? दुगुना समय लगेगा। ह्रस्व स्वर से कितना समय लगेगा बोलने में? दुगुना समय लगेगा। उन्हें क्या कहेंगे? दीर्घ स्वर कहेंगे। और यहाँ पर दीर्घ का अर्थ क्या बताया गया है? बड़ा बताया गया है। आप देखो आ, ई, उ।
उ, ए, ऐ, ओ, औ। तो ये बड़े हो गए, है ना। छोटे वाले कौन से हैं? छोटे वाले तो ये है ना, ए, ई, उ, री। और बड़े वाले कौन से हो गए? आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। तो ये बड़े वाले हो गए, है ना। क्योंकि ये छोटे वाले क्यों हैं, ए, ई, उ, री? क्योंकि इनका जब उच्चारण करते हैं तो समय कम लगता है। और ये बड़े वाले हो गए तो ये क्यों हो गए? क्योंकि ये ह्रस्व स्वर से इन इसमें दुगुना समय लगता है, तो इन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। तो ध्यान में रखना इसकी परिभाषा कि जिन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं, और जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दुगुना समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। और ध्यान में रखना कि ह्रस्व स्वर कौन से होते हैं, अ, ई, उ, री, और दीर्घ स्वर कौन से होते हैं, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ, ये होते हैं। अब तीसरा आता है प्लुत स्वर। प्लुत स्वर किसे कहते हैं? प्लुत स्वर जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर से तिगुना समय लगता है। तिगुना समय किससे लगेगा? ह्रस्व स्वर से तिगुना समय लगेगा, उन्हें प्लुत स्वर कहते हैं। प्लुत स्वरों का प्रयोग मंत्रोच्चारण के समय या किसी को दूर से बुलाने के लिए किया जाता है। जब मंत्र का उच्चारण करते हैं ना, मंत्र पढ़ते हैं, उस समय प्लुत स्वर का प्रयोग किया जाता है, या फिर किसी को दूर से बुलाने के लिए किया जाता है। कोई दूर व्यक्ति कोई खड़ा है उसको बुला रहे हैं तो उसके अंतर्गत जो ध्वनि निकलती है वो प्लुत स्वर की निकलती है। जैसे ओम, ओम का उच्चारण करते हैं ना, तो ओम यानी प्लुत स्वर का उच्चारण निकल रहा है, क्योंकि ये ह्रस्व स्वर से तिगुना समय लग रहा है इसको बोलने में। भैया, राधा, है ना। तो इस प्रकार से उच्चारण हम करते हैं, बोलते हैं, तो इसमें ह्रस्व स्वर से तिगुना समय लगता है। तो आप समझ गए होंगे, ह्रस्व स्वर जिसके उच्चारण में समय कम लगता है, दीर्घ स्वर जिसके उच्चारण ह्रस्व स्वर से दुगुना समय लगता है, प्लुत स्वर प्लुत स्वर में ह्रस्व स्वर से तिगुना समय लगता है। अब आती है मात्राएं। मात्रा का अर्थ है व्यंजन के साथ मेलित स्वर। जब व्यंजन के बाद आने वाले स्वर का व्यंजन से मेल होता है तो स्वर का मात्रा रूप में प्रयोग होता है। तब स्वर के लिए एक निर्धारित चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, जिसे मात्रा कहते हैं। यानी व्यंजन तो होते हैं, आधे अधूरे होते हैं व्यंजन तो, है ना, लेकिन वो पूरे कब होते हैं? पूरे होते हैं स्वर की सहायता से। और स्वर के अंतर्गत ही व्यंजन के ऊपर जब स्वर की मात्रा लग जाती है तो वे पूरे होते हैं। तो इसके लिए जो चिन्ह होते हैं ना, वो किसके होंगे? स्वर के लिए होंगे। तो स्वर के लिए एक निर्धारित चिन्ह का प्रयोग होता है, जिसे मात्रा कहते हैं।
अब ए, ए की तो कोई मात्रा नहीं होती, आ, आ की ये वाली मात्रा होती है। देखो ए के आगे ये एक लाइन खींच दी गई है, ये वाली। आ में, आ में देखो आप, ए में कोई लाइन नहीं है, आ में ई, ए के आगे वाली लाइन खींच दी तो ये क्या हो गया, आ हो गया। ई, ई की मात्रा ये वाली होती है। जैसे आप एक शब्द लिखते हो क्योंकि, लिखते हो ना क्योंकि, अब ये शब्द लिखा है क्योंकि, इस क में इस, इसकी मात्रा लगी है, क में ये वाली मात्रा लगी है, यानी ये वाली मात्रा कौन सी ई की है, छोटी वाली ई की है। छोटी वाली ई की मात्रा कौन सी होती है, ये वाली होती है। आ रहा होगा आपके समझ में। ऐसे देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कमल, तो इसमें तो कोई मात्रा नहीं है, ए है ना, यहाँ पर बात बताई, बताई जा रही है ए की, ए की बताई जा रही है। इसमें कमल शब्द लिख दिया तो कोई नहीं है। आ, आ में देखो मात्रा कौन सी हो रही है, ये, तो क में ये मातली मात्रा लगा दी तो क्या हो गई, का हो गया। जैसे कागज, ई में, ई में ये वाली मात्रा ई की है, जिससे क में ये वाली मात्रा लगा दी हो गई की, जैसे किशमिश, की में लग रही है ना ये वाली मात्रा किशमिश, या मैं में ये वाली मात्रा लग रही है तो मी हो रहा है। ऐसे देखो आगे और इसमें देखो ई, बट ई की बा, बात आ रही है तो ये वाली मात्रा होती है जिसमें बोला जाता है की, जैसे कील। ऊ, ऊ की मात्रा ये वाली मात्रा ऊ की होती है, जैसे कू से बनता है कुम्हार। क में ये वाली मात्रा लगा दी तो ये क्या हो गया, कू। ऊ, ऊ में ये वाली मात्रा लगा दी, जैसे क में ये वाली मात्रा जुड़ गई तो ये क्या हो गया, कू हो गया, जैसे कुल्लर। री, री में ये वाली मात्रा लगा दी है ना, क में ये वाली मात्रा लगा दी तो ये क्या हो गया, क्री, तो क्री कृषि। ए, ए में ए की मात्रा ये वाली है, क में ये वाली मात्रा लगाते क्या हो गया, के हो गया, कैसे केरल। ए से ए की मात्रा ये वाली मात्रा एक आई, सॉरी आई, आई की मात्रा ये वाली होती है, ऊपर दो मात्राएं लगाई गई हैं इसमें, जैसे कई, तो इसका हो गया कैसा।
ओ, ओ की मात्रा ये वाली होती है, क में ओ की मात्रा लगने पर हो गया को। क में ओ की मात्रा लगने पर क्या हो गया? को हो गया, जैसे कोतवाल। औ, औ में की मात्रा ये वाली होती है, क में औ की मात्रा लगाने पर क्या हो गया? कौ हो गया, जैसे कौशल। तो आप समझ गए होंगे, आपको मात्राएं याद रखनी होंगी कि ए की मात्रा तो होती नहीं है, आ की मात्रा कौन सी होती है? एक ऐसी लाइन खींची हुई होती है, वो आ की मात्रा होती है। ई की मात्रा ये बता रखी है, ऊ की मात्रा ये बता रखी है, ऊ की ये है, री की ये वाली है, ए की ये है, ऐ की ये वाली, ओ की ये वाली और औ की ये वाली। तो ये सारी मात्राएं आपको याद रखनी है। और इन मात्राओं को किस माध्यम से याद रखोगे? इन मात्राओं को ये जो सारे शब्द दे रखे हैं इन्हीं के माध्यम से याद रख सकते हो। आगे देखिए, कुछ मात्राएं व्यंजन के साथ दाईं ओर कुछ व्यंजन की खड़ी पाई के नीचे कुछ शिरोरेखा के ऊपर लगाई जाती हैं। र व्यंजन में उ और उ की मात्राएं उसके बीच में लगती हैं, जैसे र, र में उ लगा रहे हैं रू यानी गुरु। गुरु शब्द देखो, रुपया शब्द देखो, है ना, उसमें उ की मात्रा लगी हुई है। तो ये सारी मात्राएं किसमें लगी हुई हैं? र में लगी हुई हैं। गुरु, रुपया। ऐसे र में देखो उ की मात्रा होने पर रू हो गया। अमरूद, जरूर, तो इसमें तो उ की मात्रा और इसमें ऊ की मात्रा है। अमरूद और जरूर में तो ऊ की मात्रा है और गुरु और रुपया में ऊ की मात्रा है। ठीक है ना, इन बातों को ध्यान में रखना है। यानी ऐसी मात्राएं जो ये जो मात्राएं नीचे दिखाई गई हैं, ये वाली मात्राएं किसमें आती हैं? र वाले में ही आती हैं, ध्यान में रखना। इसके बाद में हम पढ़ेंगे व्यंजन। आज हम इतना ही पढ़ेंगे व्यंजन के बारे में, हमें कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।